Assalam o Alikum everyone, I am Doctor Shaza Tahir and आप देख रहे हैं Dr.motivation. आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने लगे हैं Alkyl halide. तो Alkyl halide का जो हमारे पास टॉपिक्स है उसके अंदर हम सबसे पहले पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन को। क्लासिफिकेशन के बाद हम पढ़ेंगे नॉमेनक्लेचर को। नॉमेनक्लेचर के बाद हम पढ़ेंगे जी reactivity and structure of alkyl halide, mechanism and types of substitution and elimination reactions. जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने Alkyl halide और हेलो अल्केन्स, उनकी जो हमारे पास बेसिक प्रॉपर्टीज़ हैं उनसे स्टार्ट करेंगे। First of all these are oily in nature, synthetic compound है and don't exist in nature. ठीक है, नेचर में एग्जिस्ट नहीं होते, सिंथेटिक कंपाउंड्स हैं, ऑयली इन नेचर होते हैं, पोलर हैं एंड मोस्ट रिएक्टिव कंपाउंड हैं। इनका फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, C N H two N plus one और एक्स, ये इनका फॉर्मूला होता है। ठीक है, ये मोनो हेलो अल्केन्स का फॉर्मूला है, तो डाई और ट्राई के अंदर हमारे पास एक्स जो है वो बढ़ता जाएगा। ठीक है, उसके बाद जी हमारे पास आ जाता है प्रिपरेशन, प्रिपेयर होते हैं डायरेक्टली फ्रॉम एल्कोहल, एल्कोहल से प्रिपेयर होते हैं। उसके बाद iodide are prepared using N A I and K I with R C L and R B R. तो आयोडाइड जो है वो इस तरह से फॉर्म होता है। Best method of preparation is from S O C L two and pyridine due to gaseous products. तो बेस्ट मेथड जो हमारे पास होता है इनको फॉर्म करने का, that is S O C L two और पायरिडीन वाला प्रोसेस होता है, क्योंकि हमारे पास इसमें जो प्रोडक्ट बनती हैं वो गैशियस प्रोडक्ट्स होती हैं। ठीक हो गया। उसके बाद जो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात हमारे पास आती है that is कि हमारे पास सी एच थ्री जो फ्लोरीन होता है, क्लोरीन होता है एंड ब्रोमीन होता है, ये तीनों हमारे पास होते हैं जी गैस फॉर्म के अंदर। ये हमारे पास गैस होते हैं, जबकि आयोडीन जो होता है वो हमारे पास लिक्विड फॉर्म में होता है। तो ये एक एक बात, एक एक एम सी क्यूज़ है आपका। इस सारी इन्फॉर्मेशन को आपने बहुत अच्छे से याद करना है और अपने नोट्स के ऊपर इनको अच्छे से मेंशन कर लेना है। उसके बाद जी हमारे पास आ जाता है कि बेस्ट मेथड जो था वो S O C L two और पायरिडीन वाला था। उसके बाद हमारे पास आ जाती है जी classification on the basis of the halo group. Halo group के बेसिस पर हमारे पास मोनो है, डाई है एंड ट्राई है। ठीक है जी, जो मोनो होता है वो आगे तीन तरह का है हमारे पास, प्राइमरी है, हमारे पास सेकेंडरी है एंड हमारे पास टर्शरी हेलो अल्केन्स है। अब हमारे पास प्राइमरी कैसे होता है, जिसके साथ हमारे पास फंक्शनल ग्रुप कार्बन के साथ अटैच है, वो फर्दर अटैच है विद सिंगल कार्बन एटम, तो दैट इज़ द प्राइमरी। और अगर ये अटैच है विद द दो कार्बन एटम तो ये हमारे पास हो गया, अ, सेकेंडरी। और यही अगर हमारे पास अटैच है विद द थ्री कार्बन एटम तो ये हमारे पास हो जाता है जी टर्शरी स्ट्रक्चर। तो ये आपने बातें याद रखनी है, दीज आर इम्पॉर्टेंट।
उसके बाद जी हमारे पास आ जाता है कि सी एफ सीज़ यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, ये उनके फार्मूलाज हैं, ये आपने देखने हैं, ये यूज़ होते हैं एज आ रेफ्रिजरेंट्स के तौर पर। उसके बाद हमारे पास हेलोथेन है, हेलोथेन का फार्मूला भी आपको आना चाहिए, ये एनेस्थेटिक के तौर पर इस्तेमाल होता है। टेफ्लॉन है हमारे पास, Teflon as coating material on cooking pan और वायर्स में इस्तेमाल होता है। सी सी एल फोर है जो हमारे पास इनर्ट सॉल्वेंट है और क्लिनजिंग एजेंट के तौर पर इस्तेमाल होता है। एंड हमारे पास C H C L three है जो एनेस्थेटिक और क्लिनजिंग एजेंट के तौर पर इस्तेमाल होता है। तो आपने इनके यूजेस भी याद रखने हैं, बाज़ औक़ात यूजेस भी आपके एम सी क्यूज़ में एज it is आ जाते होते हैं। नेक्स्ट पर हम बात कर लेते हैं जी रिएक्टिविटी ऑर्डर का। तो these are so important, इनको इंपॉर्टेंट मार्क करना है और इनको हाईलाइट करके आपने अपने नोट्स में लिखना है। ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं on the basis of bond energy. तो बॉन्ड एनर्जी की बेसिस पर हमारे पास रिएक्टिविटी ऑर्डर है, आर आई है, देन बी आर है, देन सी एल और देन एफ है हमारे पास। उसके बाद अगर बॉन्ड पोलैरिटी देखें तो बॉन्ड पोलैरिटी की बेस पे हमारे पास आर एफ है, आर सी एल है, आर बी आर है एंड आर आई है। तो ये आपने याद रखना on the basis of experiment, experimental reactivity के ऑर्डर में देखें तो हमारे पास आर आई है, आर बी आर है, सी एल है एंड आर एफ है। तो ये बातें आपने याद रखनी है, दीज आर इम्पॉर्टेंट। उसके बाद हम पढ़ लेते हैं जी न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल का डिफरेंस क्या होता है। ये पहले भी मैं थोड़ा सा लास्ट वीडियोस में अपने डिस्कस कर चुकी हूँ, इसके अंदर हम डिटेल में पढ़ेंगे। जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो रिच इन इलेक्ट्रॉन्स होता है, न्यूक्लियस लविंग होता है, डोनेट करता है इलेक्ट्रॉन पेयर को, इसको लिवाइस बेस कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ हैं। मे बी, uh, मे बी, uh, नेगेटिव और न्यूट्रल, ठीक है, या तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है या न्यूट्रल होता है। एग्जाम्पल में देखें अगर नेगेटिव है तो ओ एच नेगेटिव या हमारे पास C N negative, these are nucleophile. और अगर न्यूट्रल में देखना है तो हमारे पास वाटर आ जाता है, वाटर के साथ हमारे पास एच टू एस आ जाता है, हमारे पास एस ओ टू आ जाता है। तो ये सारे हमारे पास न्यूट्रल हैं। Double and triple bond on alkene and alkyne and benzene, ये सारे भी हमारे पास न्यूक्लियोफाइल के तौर पर एक्ट करते हैं। तो ये आपने ज़रूर याद रखना है। अब हमारे पास आ जाता है जी इलेक्ट्रोफाइल। तो इलेक्ट्रोफाइल हमारे पास इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशी होती है जो एक्सेप्ट करती है इलेक्ट्रॉन पेयर को, इसको लिवाइस एसिड कहते हैं। इसके ऊपर या तो पॉजिटिव चार्ज होता है या न्यूट्रल होता है। पॉजिटिव के अंदर हमारे पास एन ओ टू पॉजिटिव आ जाता है, सी एच थ्री पॉजिटिव आ जाता है, या हमारे पास सी एल पॉजिटिव आ जाता है। और न्यूट्रल के अंदर हमारे पास बी एफ थ्री आ जाता है, हमारे पास एस ओ थ्री आ जाता है, या हमारे पास A L C L three आ जाता है। तो ये सारे हमारे पास न्यूट्रल होते हैं इलेक्ट्रोफाइल, तो ये आपने याद रखना है।
उसके बाद जी हमारे पास स्ट्रेंथ ऑफ न्यूक्लियोफाइल, आपका जो राइट टू लेफ्ट आप पीरियड के अंदर right to, um, sorry left to right जाते हैं तो तब आपकी न्यूक्लियोफिलिक करेक्टर जो है, न्यूक्लियोफिलिक करेक्टर जो है वो डिक्रीज़ करता है जब आप राइट, अ, जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हैं इन आ पीरियड। जब आप, अ, जाते हैं जी, अ, टॉप टू बॉटम, जब आप टॉप टू बॉटम जाते हैं तो तब आपका न्यूक्लियोफिलिक करेक्टर जो है वो इंक्रीज़ करता है। तो ये बात आपने याद रखनी है, ठीक हो गया। जब आप टॉप टू बॉटम आते हैं इन द ग्रुप तो न्यूक्लियोफिलिक करेक्टर इंक्रीज करता है, और जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हैं इन अ पीरियड तो न्यूक्लियोफिलिक करेक्टर डिक्रीज करता है। एग्जाम्पल देखें जी, हमारे पास है, आपके पास है फ्लोरीन, आपके पास है क्लोरीन, आपके पास ब्रोमीन, आपके पास आयोडीन। इन सब के ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा, नेगेटिव होगा, negative, negative. Down the row जब आप आएंगे, डाउन द ग्रुप जब आप आएंगे फ्रॉम टॉप टू बॉटम, तो जो हमारे पास आयोडीन है, आयोडीन का सबसे अच्छा न्यूक्लियोफिलिक करेक्टर है। इसी तरह आपके पास कार्बन है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है एंड फ्लोरीन है। जब आप लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो न्यूक्लियोफिलिक करेक्टर कम होता है, यानी आपका सबसे अच्छा सी एच थ्री का होगा और आपका सबसे कम जो है वो फ्लोरीन का होगा। तो ये आपने बातें याद रखनी है, these are so important. Further हम डिस्कस कर लेते हैं कि जो हमारे पास न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल है उसके अंदर लीविंग ग्रुप क्या होता है। तो लीविंग ग्रुप जो होता है वो हमारे पास वीक इलेक्ट्रो, वीक न्यूक्लियोफाइल होता है, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल वो होता है जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन पेयर होता है, जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने की एबिलिटी रखता है, इसके पास नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक हो गया। Has unshared electron pair after departing, ठीक है, वो लीव करने के बाद भी उसके पास इलेक्ट्रॉन का एक पेयर होता है। गुड लिविंग ग्रुप के उप-, के अंदर हमारे पास आ जाते हैं जी क्लोरीन, हमारे पास ब्रोमीन, हमारे पास आयोडीन और हमारे पास H two S O four आ जाता है। ये गुड लिविंग ग्रुप है। तो ये बातें आपने याद रखनी है। ये एग्जांपल्स बाज़ औक़ात डायरेक्टली पूछ लेते हैं कि गुड लिविंग ग्रुप कौन सा है और आपको चार ऑप्शन दिए होते हैं, अगर आपको ये नहीं पता होगा तो आप नहीं लगा सकेंगे। बैड लिविंग ग्रुप के अंदर ओ एच नेगेटिव है, ठीक है, ओ आर नेगेटिव है और एन एच टू नेगेटिव है, तो ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद हमारे पास एक ऐसा है जो हमारे पास गुड लिविंग ग्रुप भी है और हमारे पास गुड न्यूक्लियोफाइल भी है, तो that is iodine. तो आयोडीन हमारे पास एक ऐसा है जो हमारे पास गुड लिविंग ग्रुप भी है और गुड हमारे पास न्यूक्लियोफाइल भी है।
ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास आ जाता है जी जो गुड लिविंग ग्रुप होते हैं, गुड हमारे पास जो लिविंग ग्रुप होता है वो हमारे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है पोलराइजेबिलिटी के, पोलराइजेबिलिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और जो हमारे पास गुड लिविंग ग्रुप है वो हमारे पास इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के। तो ये बातें आपने याद रखनी है। नेक्स्ट हमारे जो रिएक्शन है S N one, S N two और एलिमिनेशन वन एंड एलिमिनेशन टू हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं। That is all from my side, thank you so much.